Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 25 फरवरी 2024 और 25 फरवरी 2024 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह सात बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी Current Affairs में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जाम में आप Current Affairs से रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम हॉल में पूछे जाते हैं आप उन सभी टाइप के क्वेश्चन का आंसर बहुत ईजिली दे पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस शहर में भारत के पहले स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन किया गया है? In which city has India's first skill India centre been inaugurated? First option है पटना, सेकेंड ऑप्शन है संबलपुर, थर्ड ऑप्शन है भुवनेश्वर या फोर्थ ऑप्शन है चेन्नई। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, किस शहर में भारत के पहले स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, संबलपुर शहर में। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान ने उड़ीसा के संबलपुर में देश के पहले कौशल भारत केंद्र का उद्घाटन किया। कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के सचिव श्री अतुल कुमार तिवारी, सीईओ एनएसडीसी और एमडी एनएसडीसी इंटरनेशनल श्री वेदमणि तिवारी और अन्य गणमान्य व्यक्ति इस कार्यक्रम में उपस्थित थे। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस देश में बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास शांति प्रयास आईवी 2024 का आयोजन किया गया है? In which country has the multinational military exercise Peace Prayas IV 2024 been and organised? First option है भारत, सेकेंड ऑप्शन है नेपाल, थर्ड ऑप्शन है बांग्लादेश, फोर्थ ऑप्शन है पाकिस्तान। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, किस देश में बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास शांति प्रयास आईवी 2024 का आयोजन किया गया है?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी नेपाल देश में। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। काठमांडू वैश्विक शांति प्रयासों का केंद्र बिंदु बन गया है क्योंकि यहाँ पर बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास शांति प्रयास चार की शुरुआत की मेजबानी की गई है। यह महत्वपूर्ण आयोजन जो संयुक्त राष्ट्र शांति मिशनों में सक्रिय रूप से शामिल 19 देशों के सेना प्रतिनिधियों को आकर्षित करता है, वैश्विक शांति और सुरक्षा बनाए रखने के प्रति सहयोगात्मक भावना और समर्पण को रेखांकित करता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस राज्य में एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय महोत्सव समक्का सरक्का मेदाराम जथारा शुरू किया गया है? In which state Asia's largest tribal festival Sammakka Sarakka Medaram Jatara has been started? First option है मध्य प्रदेश, सेकेंड ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, थर्ड ऑप्शन है झारखंड, फोर्थ ऑप्शन है तेलंगाना। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी तेलंगाना राज्य में। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय मेला समक्का सरक्का जथारा तेलंगाना के मुलुगु जिले में शुरू हुआ है, जिसमें हजारों भक्तों ने जनजातीय देवताओं की पूजा की। चार दिवसीय मेदाराम जथारा उत्सव कन्यापल्ली गांव से सरक्का की मूर्ति के पारंपरिक आगमन के साथ शुरू हुआ। लाल कपड़े से ढकी हुई मूर्ति को सिंदूर और हल्दी पाउडर से भरे बर्तन में लाया गया और मेदाराम में एक मंच पर रखा गया। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस भारतीय राजनयिक लेखक और राजनीतिज्ञ फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया है? Which Indian diplomat writer and politician has been awarded France highest civilian honour? First option है शशि थरूर, सेकेंड ऑप्शन है अमिताभ बच्चन, थर्ड ऑप्शन है नरेंद्र मोदी या फोर्थ ऑप्शन है रस्किन बॉन्ड।
बताइएगा फ्रेंड्स, किस भारतीय राजनयिक लेखक और राजनीतिक फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number A, Shashi Tharoor ji को। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ती हैं। राजनयिक लेखक और राजनीतिक शशि थरूर को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान प्रतिष्ठित Chevalier de la Legion d'Honneur से सम्मानित किया गया है। यह सम्मान वैश्विक समझ को बढ़ावा देने के लिए थरूर के आजीवन समर्पण और भारत और दुनिया भर में उनकी महत्वपूर्ण सेवा का जश्न मनाना है। पुरस्कार समारोह नई दिल्ली में फ्रांसीसी दूतावास में हुआ, जहां फ्रांसीसी सीनेट के अध्यक्ष जेरार्ड लार्चर ने कांग्रेस सांसद को सम्मान प्रदान किया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला 119वां सदस्य देश कौन सा बना है? Which has become the 119th member country to join the International Solar Alliance. First option है माल्टा, सेकेंड ऑप्शन है केन्या, थर्ड ऑप्शन है युगांडा या फोर्थ ऑप्शन है ईरान। बताइएगा फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला 119वां सदस्य देश कौन सा बना है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, माल्टा बना है। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेती हैं। विदेश मंत्रालय के अनुसार यूरोपीय देश माल्टा अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला 119वां देश बन गया है। भारत ने आईएसए में शामिल होने के लिए माल्टा का स्वागत किया। माल्टा सिसिली के दक्षिण में भूमध्य सागर में स्थित एक द्वीप राज्य है। इसमें तीन द्वीप शामिल हैं, गोजो, माल्टा और कोमिनो। माल्टा सबसे बड़ा द्वीप है। मई 2004 में देश यूरोपीय संघ का सदस्य बन गया। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किसने under water photographer of the year 2024 का पुरस्कार जीता है? Who has won the under water photographer of the year 2024 award? First option है डेविड वालेंसिया ने, सेकेंड ऑप्शन है अलेक्स डॉसन ने, थर्ड ऑप्शन है जिम कैटलिन ने या फोर्थ ऑप्शन है चार्ली हुआंग ने।
बताइएगा फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number B, Alex Dawson ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। स्वीडिश फोटोग्राफर एलेक्स डॉसन ने under water photographer of the year 2024 का प्रतिष्ठित खिताब जीता है। उनकी विजेता प्रविष्टि वेल बोन्स एक मंत्रमुग्ध कर देने वाली छवि है जो दर्शकों को ग्रीनलैंड की बर्फ की चादर के बर्फीले विस्तार के नीचे ले जाती है, जहां एक गोताखोर को खोज करते हुए देखा जाता है। मिंक वेल का कंकाल अवशेष। यह आकर्षक रचना न केवल डॉसन के असाधारण फोटोग्राफिक कौशल को प्रदर्शित करती है, बल्कि पानी के नीचे की दुनिया की भयावह सुंदरता को भी उजागर करती है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, भारत वैश्विक स्तर पर साइबर अपराध के लिए सबसे अधिक लक्षित देश के रूप में कौन से स्थान पर रहा है? India has been ranked as the most targeted country for cyber crime globally. First option है एट्टी फिफ्थ, सेकेंड ऑप्शन है नाइन्टी थर्ड, थर्ड ऑप्शन है सेवनटीन्थ या फोर्थ ऑप्शन है एटीन्थ। बताइएगा फ्रेंड्स, भारत वैश्विक स्तर पर साइबर अपराध के लिए सबसे अधिक लक्षित देश के रूप में कौन से स्थान पर रहा है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, एट्टीथ स्थान पर। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। 2023 में भारत वैश्विक स्तर पर साइबर अपराध के लिए अस्सीवें सबसे अधिक लक्षित देश के रूप में स्थान पर रहा है। स्थानीय खतरों ने लगभग 34% उपयोगकर्ताओं को प्रभावित किया, जिसके परिणामस्वरूप कैसमरस्की उत्पादों द्वारा सात करोड़ तैंतालीस लाख पचासी हजार तीन सौ चौबीस घटनाओं को अवरुद्ध किया गया। आईडीसी के अनुसार देश का साइबर सुरक्षा बाजार 2023 में छह दशमलव जीरो छह बिलियन अमेरिकी डॉलर तक पहुंच गया। फिर भी परिष्कृत बाहरी साइबर खतरों में वृद्धि उद्यमियों के लिए एक महत्वपूर्ण चुनौती है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किसके द्वारा लिखित sculpted stones mysteries of Mamallapuram पुस्तक का विमोचन किया गया है? The book sculpted stones mysteries of Mamallapuram written by whom has been released. First option है विजय पारिक, सेकंड ऑप्शन है शांतनु गुप्ता, थर्ड ऑप्शन है अश्विन प्रभु या फोर्थ ऑप्शन है प्रसिद्ध कृष्णा। बताइएगा फ्रेंड्स, किसके द्वारा लिखित sculpted stones mysteries of Mamallapuram पुस्तक का विमोचन किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number C Ashwini Prabhu के द्वारा। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। Sculpted stones mysteries of Mamallapuram नामक एक नई पुस्तक इतिहास और कलात्मकता की समृद्ध टेपेस्ट्री के माध्यम से पाठकों का मार्गदर्शन करने वाली एक प्रकाश स्तंभ के रूप में उभरी है, जो मामल्लापुरम के प्राचीन शहर को परिभाषित करती है। अश्विन प्रभु द्वारा लिखित और तूलिका बुक्स द्वारा प्रकाशित यह मनोरम अन्वेषण पाठकों को प्राचीन मूर्तिकला कला की रहस्यमय दुनिया के जाने के लिए आमंत्रित करता है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, विश्व शांति और समझ दिवस मनाया जाता है। World peace and understanding day is celebrated on. First option है 20 फरवरी को, सेकेंड ऑप्शन है 21 फरवरी को, थर्ड ऑप्शन है 22 फरवरी को या फोर्थ ऑप्शन है 23 फरवरी को। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स, विश्व शांति और समझ दिवस कब मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी 23 फरवरी को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। हर साल 23 फरवरी को विश्व शांति और समझ दिवस मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का मकसद है कि दुनिया में शांति, भाईचारा और प्रेम बना रहे। इस दिन को मनाने के लिए कई तरह के कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। इन कार्यक्रमों का मकसद दुनिया में शांति बनाए रखने के लिए समझ और सद्भावना पर जोर देना होता है। साथ ही इन कार्यक्रमों का मकसद लोगों को शांति स्थापित करने के लिए जागरूक करना भी होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं।
आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस अभिनेता को Dada Saheb Phalke international film festival 2024 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है? Which actor has received the best actor award at the Dada Saheb Phalke international film festival 2024? First option है आमिर खान, सेकेंड ऑप्शन है सलमान खान, थर्ड ऑप्शन है शाहरुख खान या फोर्थ ऑप्शन है ऋतिक रोशन। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स, किस अभिनेता को Dada Saheb Phalke international film festival 2024 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number C, Shahrukh Khan को। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। शाहरुख खान के लिए बीता साल काफ़ी अच्छा साबित हुआ था। उनकी दो फिल्मों जवान और पठान ने बॉक्स ऑफिस के तख्त को हिलाकर रख दिया। अब हाल की शाहरुख खान को जवान के लिए Dada Saheb Phalke international film festival award 2024 से नवाजा गया है। इस खास मौके पर कुछ कुछ होता है कि राहुल टीना यानी कि शाहरुख खान और रानी मुखर्जी ने मीडिया कैमरा के लिए जमकर पोज दिए थे। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर क्लास अच्छी लगी हो दोस्तों और सारे पॉइंटों को आप लोगों ने अच्छे से समझा हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।